क्यों लोग डिजिटल मार्गेटिंग को चूज कर रहे हैं इसे बिस्नेस प्रमोशन और लोग क्रियर के लिए उप्ट कर रहे हैं से हलो एब वन मैसल्फ मनमोहन सिंगला फाउंडर जुगाडेन.com और आज हम बात करने वाले हैं intent targeting keywords के बारे में देखिए intent targeting keywords को समझने से पहले हम एक बार intent का meaning देख लें intent mean होता है आपको पता भी होगा dedication एक work करने के लिए interest तो intent targeting keyword हमने क्यों use कि यहाँ पर keyword कभी भी use कर रहे हैं वो users के लिए use कर रहे हैं योग user ही Google पर क्या गर रहा है search कर रहा है, क्या कर रहा है, query, क्या search कर रहा है, उसको जो product चाहिए, क्या service चाहिए, तो यहाँ पर user का interest है, कि वो product और service के बारे में कुछ जानना चाहता है, तो हम इसमें तीन चीजें देखेंगे, जो interest के basis पर आती है, user के basis पर आती है, कि एक तो informational part, एक commercial part और एक transition, information part देखें कि जब बंदा user search कर रहा है, particular keyword, तो उसके हमने ध्यान देना चाहिए, कि उसके interest है, वो information पाने में है, और उसको हम पूरी information अच्छे से दे रहे है, हम उसके अंदर facts डाल रहे है, हम उसके अंदर products के बारे में पूरा information डाल रहे है, अगर वो product लेना है, क्योंकि हम description के अंदर कुछ ना कुछ keyword optimization करते हैं, तो वहाँ पर अगर बात आती है, तो हम उसके क्या दिखा सकते है, कि products के benefits क्या है, साथ इसा service के क्या benefits है, या उसका क्या नाम place क्या है, manufacturing place क्या है, या क्या वहाँ पर हम और अच्छा कराएंगे, उसके बाद आता है transactional अगर वो final उसके mind में है, कि मुझे ये product लेना ही है, तो उस time पर intent targeting keyword पर हम क्या focus करेंगे, triangle part में, कि we are giving the best offer, उसके mind में क्या चल रहा है, कि मुझे चीज लेनी है, तो हमें assure करना चाहिए उसके जिए, कि हमें best price दे रहे हैं, या हम best offer दे रहे हैं, ताकि वो compare करें, तो उसक झाल झाल